हेलो फ्रेंड्स, गर्मियों और बरसात के मौसम में पैरों में fungalinfection बहुत ही आम होता है। ऐसे मौसम में कई लोगों को बहुत ज़्यादा पसीना होता है, जिसके कारण कई तरह के fungalinfection डेवलप हो जाते हैं। ऐसे ही कुछ डिसऑर्डर्स हैं जैसे कि onycomicosis, athletes foods और दूसरे fungalinfections. सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे athletes foot क्या होता है, इसके कॉजेज, symptoms, treatment में कौन-कौन से मेडिसिन यूज होते हैं, इसके साथ ही इसके प्रिवेंशंस क्या-क्या हैं, साथ ही Home remedies क्या-क्या यूज होते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, onycomicosis के ऊपर मैं पहले ही वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने के बाद वो वीडियो जरूर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। Athlete's foot एक ऐसा कंडीशन है जिसमें पैरों के स्किन के ऊपरी लेयर में fungalinfection हो जाता है। इसे पैरों की अंगुलियों के बीच बहुत ही आसानी से देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति जिनको बहुत ही ज़्यादा पसीना होता है उनके शरीर में यह बहुत ही आसानी से डेवलप हो जाता है। Athlete's foot को tinea pedis या फिर रिंग वॉर्म भी कहा जाता है। कॉजेज की अगर हम बात करें तो यह मेनली ट्राइकोफाइटोन्स फंगस के द्वारा डेवलप होता है, जो ह्यूमन बॉडी के स्किन, हेयर और नेल्स में इन्फेक्शन कॉज करते हैं। इस तरह के फंगस फ्लोर या फिर क्लोथ वगैरह से बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र होकर के इन्फेक्शन कॉज करते हैं और ये स्किन के सिर्फ ऊपरी लेयर को ही अफेक्ट करते हैं। इस तरह के फंगस के लिए वार्म और मॉइस्ट इन्वायरमेंट चाहिए होता है। इसी कारण यह गर्मियों और बरसात के मौसम में बहुत ही आसानी से डेवलप होकर के इन्फेक्शन कॉज करते हैं। इसके अलावा इस तरह के फंगस कंटेजियस होते हैं, जो एक इन्फेक्टेड व्यक्ति के द्वारा प्रयोग की गई चीज़ों को छूने से फैल जाता है। इसके अलावा कई बार साफ सफाई का उचित ध्यान न रख पाने के कारण इस तरह के कंडीशन डेवलप हो जाते हैं। symptoms की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन में सबसे पहले स्किन डिसकलर हो जाते हैं, जो ड्राई, फ्लैकी, रेड और cracking जैसे दिखाई देते हैं। इस कंडीशन में अफेक्टेड एरिया में खुजली होता रहता है और कई बार तो blisters का फॉर्मेशन हो जाता है। ऐसे में स्किन और नेल्स के एरिया में मौजूद सेल्स इन्फेक्शन के कारण डेड होने लगते हैं, जिसके बाद फिर स्किन के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन शुरू हो जाते हैं और कई बार तो इसमें पस का फॉर्मेशन भी होने लगता है। जैसा कि यह कंडीशन कंटेजियस है तो ऐसे में अच्छे इन्वायरमेंट के मिलने से यह फंगस तेज़ी से ग्रो करते हैं और बहुत जल्दी पूरे पैरों में फैल जाते हैं। रिस्क फैक्टर की अगर हम बात करें तो इस तरह के fungalinfection के डेवलप होने के बाद यह शरीर के दूसरे हिस्से में भी फैल सकते हैं। शरीर के दूसरे हिस्से जहां पे लगातार पसीना होता रहता है वहां पे यह फंगस अपना डेवलपमेंट कर सकते हैं।
ऐसे व्यक्ति जो टाइट फिटिंग शूज पहनते हैं या फिर एक ही सॉक्स को लगातार पहनते रहते हैं तो ऐसे व्यक्तियों में इस तरह के फंगस का इन्फेक्शन होने का खतरा ज़्यादा रहता है। इसके साथ ही यह कई बार कपड़ों को शेयर करने से स्प्रेड हो सकते हैं या फिर स्किन टू स्किन कांटेक्ट से भी यह स्प्रेड हो सकते हैं। इसके अलावा यह फंगस कंटेमिनेटेड सरफेस, बेडशीट या टॉवेल के जरिए स्प्रेड हो सकते हैं। treatment की अगर हम बात करें तो इस तरह के कंडीशन में मेनली एंटी फंगल ड्रग्स जैसे कि क्लोट्रीमाजोल, मिकोनाजोल, टर्बिनाफाइन और इट्राकोनाजोल, इसके अलावा फ्लुकोनाजोल टैबलेट जैसे मेडिसिन को प्रयोग में लाया जाता है। इसके अलावा इस कंडीशन को दूर करने के लिए कुछ दूसरे ओवर द काउंटर मेडिसिन के साथ साथ एंटीबायोटिक और टॉपिकल स्टेरॉइड मेडिसिन भी प्रयोग में लाया जाता है। इस कंडीशन में फ्लुकोनाजोल टैबलेट और क्लोट्रीमाजोल डस्टिंग पाउडर का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसके साथ ही कुछ दूसरे एंटी फंगल टॉपिकल क्रीम भी प्रयोग में लाए जाते हैं। प्रिवेंशन की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन के डेवलप होने पर साफ़ सफाई का उचित ध्यान रखना सबसे पहले बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके लिए सॉक्स व दूसरे कपड़ों को हर रोज़ चेंज करके डिसइंफेक्टेंट से साफ़ कर लेना चाहिए। इस कंडीशन में इस बात का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना ज़रूरी होता है कि स्किन को साफ़ करने या किसी भी क्रीम वगैरह को लगाने के बाद हाथों को अच्छे से साबुन से धो लेना चाहिए, अन्यथा इन्फेक्शन शरीर के दूसरे हिस्सों में भी फैल सकता है। इस तरह के कंडीशन से बचाव के लिए कभी भी नंगे पैर नहीं चलना चाहिए। इसके अलावा टाइट शूज को नहीं पहनना चाहिए। होम रेमेडी की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन से बचाव के लिए गर्म पानी और साबुन से पैरों को धोना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। इसके साथ ही हल्के गर्म पानी में फिटकरी को डालकर उससे पैरों को धोने से blisters वगैरह बहुत ही जल्दी ठीक हो जाते हैं। पैरों को धोने के बाद अच्छे से पोंछ कर सुखा लेना चाहिए। इसके अलावा कॉटन के सॉक्स का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों के साथ शेयर करें।